हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल पे। दोस्तों मैं हूं संगम कुमार और आप देख रहे हैं चैनल forklift and ev. दोस्तों आप BT जो चलाते हैं, BT समझते हैं आप? BT एक कंपनी का नाम है, उस मशीन का नाम है reach truck आरटी। ये आरटी आपको जुगेंडिज का भी आता है, गोदरेज का भी आता है, Toyota का भी आता है। Toyota की जो reach truck आती है उसकी कंपनी का नाम है BT. हालांकि BT स्वीडन की कंपनी है, अब इसको Toyota ने टेक ओवर कर लिया और अब ये कंपनी को आप जापानीज बोल सकते हैं। अब ये BT नाम की कोई कंपनी रही नहीं, ये Toyota हो गई, इसको टेक ओवर कर लिया गया है। तो ये वही BT की बात बोल रहा हूँ, या BT के या किसी भी reach truck की बात बोल रहा हूँ, या फिर किसी भी forklift का बात बोल रहा हूँ, जो ये एक तरह की ये समस्या आती है जिसमें इस तरह का अरेंजमेंट होता है, उसमें ये समस्या आती है। आती क्या है, जैसे कुछ मशीनों का क्या है ना, हाइट कम ऊपर जाने लगता है चलते चलते। हाइट कम ऊपर जाने का मतलब क्या है कि आपकी गाड़ी पहले से हाइट कम ऊपर जा रही थी वो नहीं है, पहले ठीक जा रही थी, लेकिन बिना कुछ आपने किए, बिना कुछ सेटिंग किए, बिना कुछ अरेंजमेंट किए, बिना कुछ लगाए, अपने आप धीरे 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 उसकी हाइट कम हो रही है। तो ये वो वाला केस है। ये मत सोचिएगा आपने कुछ प्रॉब्लम आया और उसके बाद हाइट कम हो गई, ऐसा नहीं, आपने काम किया फिर हाइट कम हो गई, ये वो वाला केस नहीं है। ये वो वाला केस है जब आपकी मशीन की जो fork की हाइट या mast की हाइट जो भी कहिए वो ऊपर जा रही थी, मान लीजिए ग्यारह मीटर पे पहले जा रही थी, अब धीरे धीरे कमते कमते हो सकता है वो दस मीटर, एक साढ़े दस मीटर, नौ मीटर पे जा रही है, अब बाकी ऊपर नहीं जा रही, वहीं पे जाके रुक जा रही है। ये वो वाला केस है। बाकी जो दूसरा वाला केस है वो अलग डिस्कस करेंगे। ये वाला केस थोड़ा ज़्यादा ही टेक्निकल है, इसलिए इसको मैं अभी डिस्कस कर रहा हूँ। तो ज़्यादातर आपकी BT में ये समस्या आती होगी, क्योंकि BT में जो रहता है इस तरह का अरेंजमेंट रहता है, जुगेंडिच वाली reach truck में भी रहता है, गोदरेज वाले reach truck में रहता है, मतलब मैक्सिमम reach trucks में ये रहता है। यह सिस्टम होता क्यों है और ये होने का रीजन क्या है, क्योंकि forklift में इस तरह का समस्या जनरल फोर्कलिफ्ट्स में नहीं आता होगा। वो इसलिए क्योंकि इन बीटीओ में क्या रहता है ना, आपके mast में क्या है ना, एक वो चक्र जैसा छोटा सा सेंसर लगा रहता है, height sensor. जब वो चलता है ना, हाइट fork ऊपर जाता है, mast ऊपर जाता है, तो वो वाला चक्र क्या है ना, घूमता है उसके साथ में, उसके साथ एक वायर लगा रहता है, जैसे आप वीडियो में देख रहे होंगे, ऐसे ऐसे वो घूमता हुआ ऊपर जाएगा। तो वो वो अरेंजमेंट वाले केस में ये वाला प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, ऐसा सॉल्यूशन है। वो लगाया क्यों जाता है, देखिए, जैसे आपका mast fork नॉर्मल forklift में जिसमें उस तरह का अरेंजमेंट नहीं है, जिसमें उसको Encoder बोलते हैं, जो height sensor जो हम बता रहे हैं जिसके बारे में, उसको Encoder बोलते हैं। वो Encoder वाला अरेंजमेंट नहीं है जिस forklift में या जिस मशीन में, तो होता क्या है, मान लीजिए कि एक प्राइमरी mast है, पहला mast खुला, या फिर आपका कैरेज पूरा लिमिट सेंटर सिलेंडर का ऊपर गया, उसके बाद जब दूसरा mast आपका खुलने लगा या फिर दूसरा चैनल खुलने लगा, तो पहले जैसे आपका कैरेज ऊपर जाएगा जिसमें fork लगा रहता है तो धड़ाम से आवाज़ आएगी, उसके बाद फिर दूसरा mast खुलेगा, फिर धड़ाम से आएगी आवाज़, फिर तीसरा mast खुलेगा, या फिर फिर धड़ाम से आएगी आवाज़, फिर लास्ट में रुक जाएगा। मतलब जहाँ पे भी आपको एक mast से दूसरा mast खुलने की सिचुएशन, वहाँ पे धड़ाम से आवाज़ आएगी क्योंकि वो एकाएक उठाता है। या फिर अंतिम में एंड हो गया mast तो भी वहाँ पे धड़ाम से आप आ जाएगी और रुक जाएगा, आपका motor नहीं बंद होगा। या फिर motor बंद भी होगा, यदि height sensor लिमिट स्विच वाला लगा है तो motor बंद हो जाएगा, लेकिन वहाँ पे जाके धड़ाम से आवाज़ आने के चांसेस हैं या फिर आती ही है। तो ये वो सिचुएशन को बंद करने के लिए ये सिस्टम लगाया जाता है। जैसे रिस्ट्रकों में क्या होता है, बहुत हाइट वाली मशीन होती है, बहुत ज़्यादा हाइट रहती है इसमें, ग्यारह मीटर, बारह मीटर, दस मीटर, पंद्रह पंद्रह मीटर का रिस्ट्रकों का हाइट होता है mast का। तो इतनी हाइट वाले केस में यदि mast ऊपर जाकर धड़ाम से हो तो पूरा सिस्टम हिल जाएगा, पूरा सिस्टम हिलेगा तो उसमें एक्सीडेंट के चांसेस हो सकते हैं, या फिर आपका motor, सिलेंडर इस तरह का फेलुअर हो सकता है। ये फो-, कुछ फोकलिफ्ट्स में भी, बहुत ज़्यादा एडवांस फोकलिफ्ट्स में भी इस तरह का अरेंजमेंट होता है, लेकिन reach truck में लगभग सभी में इस तरह का अरेंजमेंट होता है, ताकि वो mast का जो साउंड है, एनोइंग साउंड, जो बेकार तरह का साउंड और जिसके कारण mast या सिस्टम को डैमेज होने के चांसेस हैं, उसके लिए ये सिस्टम है। अब देखिए ये करता क्या है, वो जो लगा रहता है ना चक्र बीच में, उसको स्पीड, स्पीड सेंसर तो नहीं कर सकते, उसमें height sensor है एक तरह का, वो स्पीड सेंसर ही आपको डीपली आज समझाएंगे, कोशिश करेंगे कि आपको समझा पाएँ कैसे कैसे वो काम करता है। वो स्पीड सेंसर बोलिए, height sensor बोलिए, जो भी बोलिए, एक तरह का बेरिंग Encoder है वो, एक तरह का बेरिंग Encoder है। तो Encoder मानिए, height sensor मानिए, आपकी जानकारी के लिए मैं उसको height sensor ही बोल रहा हूँ, ज़्यादा इधर उधर Encoder वेनकोडर करूँगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। देखिए होता क्या है, जैसे सपोज मानिए कोई चक्र है, चक्का है, मान लिया जाए कोई चक्का है, एग्जाम्पल मानिए कोई चक्का है, मान लीजिए कि आपकी गाड़ी में लगा हुआ है सात सौ एम एम का, सात सौ एम एम का wheel, मतलब इसका जो सर्कमफ्रेंस है, सर्कमफ्रेंस मतलब परिधि, किसी भी चक्के का ना परिधि होता है, त्रिज्या होता है, व्यास होता है, तो आप समझिएगा इस चीज को ना यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ से शुरू से अंत तक ऐसे लेंगे ना, ये लाइन को, चक्के के बीच लाइन को और बाहर बाहर, तो इसको बोला जाता है, अ, डायमीटर, व्यास। और इसको केंद्र बिंदु, बीच में एक केंद्र बिंदु रहता है, यहाँ से यहाँ को लेंगे इसकी आधी, तो ये होगी त्रिज्या आर, मतलब डायमीटर का आधा त्रिज्या होता है। और यदि बाहर बाहर एक फीता रख दें चक्के के ऊपर और चारों तरफ इसे घुमा दें, तो जो चक, जो वो उसका माप आएगा उसको बोलते हैं सर्कमफ्रेंस, परिधि। देखिए यहाँ पे परिधि का मैंने फार्मूला लगा दिया, सारा फार्मूला परिधि पे ही चलेगा। किसी भी चक्के, कोई भी चक्का कितना दूरी तय करेगा ये उसकी परिधि पे निर्भर करता है। यदि चक्का बड़ा है तो उसकी परिधि भी ज़्यादा होगी, ये वाली ज़्यादा हो जाएगी तो वो दूर तक जाएगा। यदि चक्का छोटा है तो उसकी परिधि भी कम हो जाएगी तो वो कम दूर तक जाएगा। मतलब कोई भी चक्के का दूरी तय करने का जो मानक है या दूरी तय करने की क्षमता है, ये उसकी परिधि पे निर्भर करता है। परिधि किस पे निर्भर करता है? त्रिज्या और व्यास पे। यदि त्रिज्या बड़ी रहेगी तो परिधि भी बड़ी रहेगी रहेगी ना। यदि व्यास बड़ी रहेगी तो परिधि भी बड़ी रहेगी, और परिधि बड़ी हुई तो इसका मतलब है वो चक्का एक चक्कर में ही दूर तक चला जाएगा। यदि सौ चक्कर लगा दिया तो और दूर तक चला जाएगा। अब देखिए आपके छोटे छोटे चक्के, जैसे सपोज मानिए आपके आ, हमारे फोर व्हीलरों में अल्टो में चक्के रहते हैं, छोटे से रहते हैं पचपन साइज के, तो वो छोटा रहता है, उसका चक्का ज़्यादा तेज़ी से घूमेगा। वही सपोज मानिए आपकी ये ट्रेन में जो चक्के हैं उसके चक्के बहुत बड़े रहते हैं, तो वो कम तेज़ी से भी घूमेगा तो ज़्यादा दूर तक जाएगा। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। यदि चक्का छोटा रहेगा तो कम दूरी तय करेगा एक राउंड में, और चक्का बड़ा रहेगा तो ज़्यादा दूरी तय करेगा एक राउंड में। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, ये वही कॉन्सेप्ट है, समझिएगा। अब देखिए Encoder में एक वायर लगा रहता है, आपका जो height sensor है, बार बार Encoder मेरे मुंह से निकल जाता है, एक्चुअली में उसका टेक्निकल नाम Encoder ही है, लेकिन सिचुएशन के हिसाब से जिस जगह पे लगा है उसके हिसाब से उसको height sensor बोला जाता है। अब उस height sensor में एक चक्का लगा रहता है प्लास्टिक का, उसके ऊपर एक तार चलता है ऊपर से नीचे, उस तार को बोलते हैं Bowden cable, B O W D E N cable, Bowden cable. ठीक है, वो बॉर्डन केबल के अंदर एक तार रहता है, ऊपर से कोटिंग रहता है, अंदर से लोहे का तार रहता है। ठीक है, तार रहे ना रहे कोई बात नहीं। ये क्या होता है, ये प्लास्टिक का चक्का रहता है। आपका जो height sensor है जो घूमता है उसमें प्लास्टिक का चक्का लगा रहता है, और ये केबल क्या करता है, इसके ऊपर घूमता है। तो घूमते घूमते एक कहानी सुने, रसरी आवत जाते सिल पर परत निशान, ये वही केस है। इतने चक्कर इस तार पे ये लगा लेता है कि धीरे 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 इसका जो है व्यास कम होने लगता है। कम होने लगता है कि पूरा टूटता नहीं है, टूटने वाले केस नहीं, जिस जगह पे चलता है वो जगह धीरे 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 एक स्लॉट बना लेता है, धीरे धीरे खड्डा बन जाता है। जहां पे भी, जैसे सपोज मानिए ये मार्कर है, इसके ऊपर एक तार लगा दिया जाए, इस तार यहाँ पे ऐसे ऐसे घिसते रहे घिसते रहे घिसते रहे, क्या करेगा, जहाँ पे तार चलेगा ना वहाँ पे धीरे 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 खड्डा बन जाएगा। खड्डा बन जाएगा तो वो जो है व्यास कम हो जाएगा उस चक्के का उस जगह के लिए जहां पे वो तार चल रहा है। तो तार को तो मतलब है जहां चल रहा है वहीं से, बाकी जगह व्यास ज्यादा है उससे कोई मतलब नहीं। यदि तार यहाँ पे चल रहा है और चक्का इतना बड़ा है बाहर में, तो इसको इससे मतलब नहीं, जहां पे तार चल रहा है वहां से मतलब है। तो जहां पे तार चल रहा है धीरे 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 वो एरिया कट जाता है और उसमें एक जगह बन जाती है, और उसकी वजह से क्या होता है, वो चक्का इनडायरेक्टली छोटा हो जाता है, इनडायरेक्टली डायरेक्टली भी छोटा हो जाता है, लेकिन इस मशीन को सेंस करने के लिए वो छोटा मान लेता है, उसका ये कंडीशन है। अब यहाँ पे समझिए, एक सिंपल सिचुएशन बताता हूँ। मान लिया जाए आपके उस height sensor के जो चक्के का साइज है आर बराबर सात सेंटीमीटर, आर मतलब त्रिज्या, देखिएगा है ना, त्रिज्या। और सी निकालेंगे हम, क्या बोलो, उसकी परिधि डिपेंड करेगी कि कितनी दूरी तय करेगी, चाहे सीधा दूरी तय कर रहा हो चाहे खड़ा दूरी तय कर रहा हो, बराबर। ऊपर भी चल रहा है तो दूरी ही तय कर रहा है ना, बराबर, समझ रहे हैं। तो वो सी जो है एक राउंड लगाने में त्रिज्या, ये परिधि, तो परिधि का फॉर्मूला है टू पाई आर. ये जो है यदि ये चक्का एक राउंड लगाएगा तो कितनी दूरी जाएगा, यदि सात सेंटीमीटर का उसका त्रिज्या है तो, तो यदि सात सेंटीमीटर का त्रिज्या है, फार्मूला बिठाएंगे टू पाई आर, पाई का वैल्यू बाईस बटा सात बड़े वैज्ञानिक ने कह दिया, उसमें हमको दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। अब ये आते हैं, अब टू पाई आर मतलब दो गुना बाईस बटा सात गुना ये त्रिज्या सात, ठीक है, काटे चौवालीस सेंटीमीटर। मान लीजिए सात सेंटीमीटर का ये wheel है तो मान लीजिए सात सेंटीमीटर का है नहीं है वो डिपेंड करता है, लेकिन मान लीजिए जितना भी है वो फार्मूले में डालना है। दो सेंटीमीटर है तो, तो दो डालना है, दस सेंटीमीटर है तो दस डालना है, वो डिपेंड करता है जो भी है, ये फार्मूला ये। अब सात सेंटीमीटर का इसकी त्रिज्या होगी तो चौवालीस सेंटीमीटर तय कर जाएगा एक राउंड में, मतलब ये चक्का एक राउंड घुमा तो ये सात सेंटीमीटर चला जाएगा, फिर दो राउंड घुमा तो चौदह सेंटीमीटर चला जाएगा, तीन राउंड घुमा तो सात इक्कीस सेंटीमीटर चला जाएगा। तो इसी तरह से जितने राउंड घूमेगा उतने आपका, सॉरी चौवालीस सेंटीमीटर, एक राउंड में चौवालीस सेंटीमीटर चल जाएगा, दो राउंड में चौवालीस दुनिया अट्ठासी सेंटीमीटर चल जाएगा। तो इसी तरह से यदि आपका mast का हाइट ग्यारह मीटर है तो ग्यारह मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो एक सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर होता है। देखिए ग्यारह मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ग्यारह सौ सेंटीमीटर होता है। अब ये समझिए एक राउंड में चौवालीस सेंटीमीटर वाला height sensor चल रहा है तो कितने राउंड चलेगा कि ग्यारह सौ सेंटीमीटर तक वो जा पाएगा, ठीक है। ग्यारह सौ सेंटीमीटर जाने के लिए इसको ग्यारह सौ डिवाइडेड बाई चौवालीस के पच्चीस राउंड, ठीक है। मतलब इस आपके उस कंट्रोलर को जो गाड़ी में कंट्रोलर लगा है ना, उसको इससे मालूम नहीं है कि कितना दूरी जा रहा है, ये कितना चक्कर घूम रहा है उसको काउंट कर रहा है कंट्रोलर। कंट्रोलर को इससे कोई मतलब नहीं है कि कितना दूरी जा रहा है, इस चक्कर को कैलकुलेट करके वो बता देगा कि भैया इतना दूरी तय कर लिया। उसमें वही प्रोग्राम है कि भैया एक चक्कर चलेगा तो यदि सात सेंटीमीटर का बिल लगा है तो मान लेगा कि चौवालीस सेंटीमीटर चल गया, एक चक्कर चल गया, लेकिन यहाँ तो कट जाएगा तो कम चलेगा, तो वही सिचुएशन समझिएगा। अब ये, ये देखिए Encoder क्या करेगा, जैसे इसका पच्चीस चक्कर लगेगा ऊपर जाकर motor का पावर काट देगा, समझ गए। जैसे पच्चीस सेंटीमीटर पच्चीस चक्कर इसने घुमा लिया, कंट्रोलर को पता चल गया भैया पच्चीस सेंटी पच्चीस चक्कर चल गया, क्योंकि कंट्रोलर में प्रोग्रामिंग है, पच्चीस चक्कर घूमेगा तो ग्यारह, ग्यारह मीटर हो जाएगा, जैसे ग्यारह मीटर हो जाएगा तो पावर काट दो, नहीं तो ऊपर धड़ाम से आवाज आएगी, बराबर। तो ये जैसे पच्चीस चक्कर लगेगा motor का पावर काट देगा, और यदि सही चक्का है तो आपका ग्यारह मीटर तक चला गया। लेकिन दूसरे केस में आते हैं, यदि ये वाला चक्का कट गया किसी कारण से चलते चलते आर एक सेंटीमीटर त्रिज्या कट गया, एग्जाम्पल मान रहे हैं, कटता तो और भी कम है, इतना नहीं कटता है, लेकिन जो भी कटता है एग्जाम्पल के लिए मैंने जीरो जीरो लिया है छह सेंटीमीटर, ठीक है। अब सपोज मानिए, देखिए ये क्या लिखा, आफ्टर डैमेज और डैमेज of R equal to after damage, जो जो आपका height sensor छः सेंटीमीटर उसका चक्का बचा। अब छः सेंटीमीटर चक्का बचा तो क्या होगा, सरकमफ्रेंस का वैल्यू निकालिए, परिधि का वैल्यू क्या होगा, दो गुना बाईस बटा सात गुना छः, पहले यहाँ सात था आर का वैल्यू, अब यहाँ छः हो गया। अब क्या होगा, इसका दूरी सैंतीस दशमलव छः आठ सेंटीमीटर चलेगा, बराबर, ठीक है। अब क्या है, पहले ये चल रहा था चौवालीस सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर इसका त्रिज्या था, तो अब इसकी त्रिज्या छह सेंटीमीटर हो गई, तो ये एक चक्कर में सैंतीस दशमलव छः आठ सेंटीमीटर चलेगा, दूरी कम तय करने लगा। कंट्रोलर को क्या, कंट्रोलर क्या करेगा, यदि सैंतीस सेंटीमीटर एक चक्कर में चल रहा है तो, लेकिन कंट्रोलर में तो प्रोग्रामिंग है ये पच्चीस चक्कर का, इसको ग्यारह मीटर से मतलब नहीं है कंट्रोलर को, कंट्रोलर को मतलब है पच्चीस चक्कर से, पच्चीस चक्कर हुआ नहीं क्योंकि कटा नहीं, उसका वही मतलब है। जैसे पच्चीस चक्कर के लिए इसमें कैलकुलेशन लगाएंगे, देखिए यदि एक चक्कर में सैंतीस दशमलव छः आठ सेंटीमीटर चलेगा तो पच्चीस चक्कर में नौ सौ बयालीस सेंटीमीटर चलेगा, नौ सौ बयालीस सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे तो आपको हो जाएगा नाइन पॉइंट फोर टू मीटर। मतलब अब ये, ये मात्र एक सेंटीमीटर कटा तो ये दूरी तय करेगा नाइन पॉइंट फोर टू मीटर, मतलब लगभग दो डेढ़ मीटर कम तय करने लगा। तो इसी कारण से आपका हाइट जो है कम ही उठता और कट ऑफ हो जाता motor. फिर Toyota वाले आते हैं, प्रोग्राम करते हैं, वो थोड़ा सा सिनेरियो लास्ट में डिस्कस करेंगे होता क्या है, बराबर। अब mast की हाइट एक्चुअली में देखिए, अब यहाँ पे थोड़ा सा फोकस करिएगा, हमको यहाँ पे फोकस करना है। अब Toyota वाले आते हैं, करते हैं क्या है कांड, वो देखिएगा, ठीक है। ये तो समझ गए, इसका मतलब ये है कि ये जो चीज है कि ये अभी सात सेंटीमीटर का था, ये छह सेंटीमीटर का होगा, इस कारण से हमारी हाइट कम हो रही है। एकदम कंसेप्ट क्लियर हो गया, हाइट कम जा रही है। अब Toyota वाले आएंगे आपको और वो कहेंगे, जनरली क्या होता है ना, समझाते हैं इन्हें लोग, प्रोग्राम करना पड़ेगा, नहीं कैलिब्रेशन करना पड़ेगा, कैलिब्रेशन खत्म हो गया है इसलिए आपकी mast की, आपके, अ, क्या है ना, mast की हाइट कम जा रही है। नहीं तो ये जो आपका height sensor है, पचास हजार का height sensor खरीदिए, लगाइए, फिर सही हो जाएगा। तो वे ये केस वो नहीं है जो वो आपको समझाया जाता है। वो height sensor खराबी क्यों हो रहा है, क्या वो कंज्यूमेबल आइटम है? मशीन में कंज्यूमेबल आइटम दो ही तीन चीज होता है, एक wheel, समझ रहे, एक wheel और दूसरा कुछ ऐसे आइटम जो बार बार आपको ह्यूमन टच में आ रहा है, वो जैसे या ह्यूमन टच में नहीं आ रहा है या मूवमेंट कर रहा है। जैसे मूवमेंट क्या कर रहा है, सिलेंडर के अंदर सील, वो भी मूवमेंट कर रहा है। ये सारे, ये सब कंज्यूमेबल में आते हैं। ऑयल कुछ साल चलने के बाद गियर ऑयल, hydraulic ऑयल, इस तरह के ऑयल को चेंज करने की जरूरत है, वो सब कंज्यूमेबल आते हैं। इस तरह का टेक्निकल वस्तु कंज्यूमेबल में नहीं आता है। या कंज्यूमेबल में आएगा भी तो ये पाँच साल, सात साल, दस साल के बाद कटना चाहिए। लेकिन यहाँ पे होशियारी क्या की जाती है, आपको कुछ ऐसे आइटम कंज्यूमेबल बना दिए जाते हैं जो कि जरूरत ही नहीं है कंज्यूमेबल बनाने की। ये वाला प्लास्टिक का चक्का लगाया, क्या जरूरत है, लोहे का लगा देता, सिंपल है ना, लोहे का लगा देता, उसके ऊपर कोई कोटिंग लगा देता ताकि वो घिसे नहीं।
बस इतना सा करना था, लेकिन नहीं, उसको कंज्यूमेबल बनाना, पचास हज़ार का सामान बेचना हर साल हर साल या दूसरे साल या तीसरे साल, ऐसा। ठीक है, अब इस पे आते हैं। अब वो क्या बोलेंगे कि आपको इसका कैलिब्रेशन करवा लीजिए। कैलिब्रेशन कराने के लिए एक दिन का कॉल लेगा और जो भी कॉस्ट होंगे वो लेगा, या फिर आपको सुपर से बेच दी जाएगी। देखिएगा, अब ये mast की हाइट हमारा ग्यारह मीटर है, ग्यारह सौ सेंटीमीटर। हमारा एक राउंड में चल रहा है सैंतीस दशमलव छः आठ सेंटीमीटर। अब हमको कितने राउंड प्रोग्राम करने की जरूरत है, देखिएगा ग्यारह सौ डिवाइड बाई सैंतीस दशमलव छः आठ करेंगे तो आएगा उनतीस दशमलव एक नौ तीन राउंड। वो जो कैलिब्रेशन करने आएगा भाई, उसको भी नहीं पता चलेगा, वो हाइट मापेगा, उसके हिसाब से करेगा। मैं बताऊंगा कैसे करता है। तो अब क्या है, इस कंट्रोलर को डेटा क्या चाहिए भाई साहब, उनतीस दशमलव एक नौ तीन राउंड चलाइए तब जाके ग्यारह मीटर जाएगा। इनडायरेक्टली वो वही प्रोग्राम करता है, उसको भी पूरी चीज़ें समझ में नहीं आती है, वो करता क्या। कंट्रोलर को यही समझ में आता है, एक दशम उनतीस दशमलव एक नौ तीन राउंड प्रोग्राम मेरे में हो गया, मैं वैसा चलूंगा। वो करता क्या है मैं बताता हूँ। Toyota वाला जीरो ग्राउंड पे एक लेगा आपका मेजरमेंट, ठीक है, जीरो से लेकर आपका एक लेगा fork को थोड़ी दूर उठा के, ये इसको बोलते हैं जि, जिस हाइट पे इस fork उठा के लेता है ना, वहां पे बोलते हैं गाड़ी को स्लो हुआ पड़ता है। इस fork हाइट पे यदि जाएगा तो वहां पे जाके गाड़ी स्लो हो चलने लगेगी। इसके बाद थोड़ा फास्ट, यानी जो नीचे fork रहेगा इससे नीचे रहेगा तो fork फास्ट चलेगी। यहाँ पे मान लीजिए कि ये हो गया आ, दो मीटर, तो दो मीटर पे जितने भी राउंड आएगा वो कंट्रोल हो जाए, लेकिन इसको सिर्फ डालना है क्या, दो मीटर या जो भी है। यहाँ पे दो मीटर डाला, अब क्या करेगा, जो भी राउंड है, अब राउंड नहीं, राउंड ऑटोमेटिक लेगा, मीटर खाली इसको फिट करना है। दो मीटर पे इसको करना है फिट, दो मीटर पे किया, जितना भी राउंड आया वो ले लिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेगा, सेंटर सिलेंडर खुलेगा पूरा, पूरा सेंटर सिलेंडर जैसे खुला, मान लीजिए कि ये पांच मीटर पे खुला, एग्जाम्पल पांच मीटर पे, फिर ये पांच मीटर पे प्रोग्राम कर देगा और उसके बाद दूसरा दूसरा सिलेंडर खुलेगा साइड वाला। ये पांच मीटर पे प्रोग्राम करने की क्या जरूरत है, जब तो हम बोल रहे हैं height sensor है तो मैक्सिमम ऊपर जाए तो कट जाए, उसके पहले कटने की जरूरत नहीं है, कटता है। ये बहुत कम टाइम के लिए motor को काटता है। क्यों? क्योंकि यदि ये सेंटर सिलेंडर खुल गया, उसके बाद फिर साइड सिलेंडर खुलना है तो वहां पे दूसरा सिलेंडर खुलने के लिए धड़ाम से आवाज आएगी, क्योंकि फुल स्पीड में motor रहेगा। तो यहाँ पे थोड़े से एकदम थोड़े से टाइम के लिए motor को सिस्टम कट कर देता है, इसलिए आवाज़ नहीं आती है यहाँ पे भी। और इसके बाद फिर यहाँ से यहाँ का प्रोग्राम ही फिर कर देगा। टोटल आपको जो भी डिफरेंस है पाँच ग्यारह माइनस यहाँ सात मीटर हो गए, ग्यारह माइनस सात फिर पाँच मीटर को कर देगा, या जो भी है जैसे भी कैलिब्रेशन होता है उस तरह से, जितने भी उसमें कैलिब्रेशन रिक्वायरमेंट है उस तरह से, बस ये तीन हाइट उसमें डालता है। अब ये तीन हाइट डाल दिया क्या, कंट्रोलर अब जितना भी देखिए यहाँ से यहाँ चला, कंट्रोलर गिन लिया आपने कितना राउंड पड़ा। अब ये लिख दिया हाँ भैया ये दो मीटर पे इतना पे रुकना है, कंट्रोलर गिन लिया आप मेरे को भाई पहले मैं चल रहा था दो राउंड, अब मुझे को पांच राउंड चलना मान लिया जाए।
तो वो अपने आप को कंट्रोलर मार, भैया अब इतना पे रुकेंगे, ठीक है पाँच राउंड चलेंगे। ऐसे करते करते ग्यारह मीटर पे गया, इसने लिखा कि अब यहाँ पे जाकर रुकना, वो नहीं बता रहे कि कंट्रोलर को कि चार राउंड चलने के, पाँच राउंड की उनतीस राउंड, ये बता रहा अब तुमको यहाँ पे जाके रुकना है। कंट्रोलर गिन चुका ऑलरेडी, उनतीस दशमलव एक नौ तीन राउंड में चला हूँ, अब मुझे यहाँ पे रुकना, अगली बार से मुझे हर बार यहीं पे रुकना है टॉप पे जाके। तो वही दिमाग लगा लेता है मेरे को उनतीस दशमलव एक नौ तीन राउंड चलना है, बस इतनी सी बात है। यही करने के लिए Toyota वाले कैलिब्रेशन करने आते हैं, ठीक है। इसका सॉल्यूशन बताता हूँ, ये तो प्रॉब्लम हो गया। इसका सॉल्यूशन ये है, जिस जगह पे जो चक्र है, ये जो चक्र है आपका height sensor वाला, वो height sensor वाले चक्र को दोनों को चिपकाइए, उसमें एमसील भर दीजिए, एरलडाइट भर दीजिए, मतलब जो हाइट पे पहले था उसमें बराबर भर के इक्वल कर दिए, ठीक हो जाएगा, आपका हाइट पूरा उठने लगेगा। लेकिन एक यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्या होगा, इसको क्या किया हुआ है कि 25 राउंड चलने के बाद रुकना है। यदि आपने एमसील वहाँ पे ज़्यादा भर दिया, एरलडाइट ज़्यादा भर दिया जो कि हाइट से ज़्यादा हो, तो क्या होगा प्रॉब्लम, ये सात सेंटीमीटर से ज़्यादा हो जाएगा त्रिज्या, सरकमफ्रेंस चौवालीस की तरह हो सकता है पैंतालीस छियालीस जाने लगे एक राउंड में। तो इस कारण से क्या होगा, पच्चीस राउंड चलने में क्या होगा ना, ये हाइट ग्यारह मीटर से ज़्यादा जाने लगेगा। तो आपको हर एक mast पर आवाज़ करेगा धड़ाम धड़ाम, क्योंकि वो रुक नहीं रहा है ना, जहाँ पे कटना चाहिए तो वहाँ पे कट नहीं रहा है, अब उसके ऊपर जाके करेगा, क्योंकि पच्चीस राउंड में ये ग्यारह मीटर से ज़्यादा अब चला जाएगा। यदि ज़्यादा भर देंगे, जैसे कटने से त्रिज्या कम हो गई, सरकमफ्रेंस कम हो गया, परिधि कम हो गया, तो दूरी कम जाने लगा, वैसे बढ़ने से त्रिज्या बढ़ भी जाएगी और परिधि भी बढ़ जाएगी, तो दूरी ज़्यादा जाने लगेगा। कंट्रोलर को मतलब अपने को पच्चीस चक्कर चलने से, लेकिन यहाँ दूरी ज़्यादा जा रहा है, उसको उससे कोई लेना देना नहीं, दूरी ज़्यादा जाता है तो जाने दो, वो पच्चीस चक्कर पे ही स्टॉप करेगा। तो यहाँ पे यदि आप ज़्यादा एम सी लेरल भर देंगे तो वो समस्या आएगी आपका पच्चीस चक्कर के बाद ज़्यादा रुके, पच्चीस चक्कर में रुकेगा, लेकिन हाइट ज़्यादा हो जाएगा और धड़ाम धड़ाम आवाज़ आएगी, ये एक समस्या रहती है। लेकिन इस चीज़ में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, आपका जो height sensor है उसका वायर जहाँ पे चलता है उसको बीच बीच में मंथली छः महीना में आप ध्यान से देखते रहिए, कटने लगे तो ही भर दीजिए, पूरा कट के अलग हो जाए ना, क्या होता है चक्के ये दो, वो इन height sensor के जो दो प्लाई रहते हैं चक्के के, इधर एक इधर, जिधर चलता रहता है ना वो प्लाई, प्लाई कट के अलग हो जाता है, तो वो कट पूरा कट के अलग होने से पहले भर देंगे तो थोड़ा आसान है। पूरा कटने के बाद आपको चिपकाने में थोड़ा सा परेशानी होगा, हालांकि हम लोग वैसे भी करके चलाते हैं, कोई समस्या नहीं आती, लेकिन आप थोड़ा परेशान होंगे। हल्का कट गया ना, खड्डा बन गया और आपकी हाइट कम हो रही है तो ही उसी समय खोल के उसमें भर दिए, फिर लगा दिए, लेकिन बराबर भरिएगा तो ही सही रहेगा। तो आपका इसका सॉल्यूशन है, मतलब जीरो रुपये में एरल डाइट का जो भी पाँच रुपया दस रुपये कॉस्ट होगा, उसमें बहुत थोड़ा सा ही एरल डाइट आता है, एमसील का भी दस रुपये कॉस्ट होगा, पाँच दस रुपये का काउंट करना ही बेईमानी है। तो जीरो रुपये में आपका इसका सोल्यूशन है, जो कि Toyota वाले सुपर सेवर पचास हज़ार का बेच देते हैं, एक दिन का आपका service चार्ज जो भी लगता होगा वो तो हमने करवाया नहीं है, क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो उसका कॉस्ट लेते हैं। नहीं तो आप ये Encoder लाएंगे तो ये पचास हज़ार का बेच देंगे हर आपका गाड़ी के हिसाब से। तो इस तरह का कॉस्ट आपको बिना मतलब का लिया जाता है। ये Toyota की बात नहीं हो रही, सबकी बात हो रही है। मैं Toyota बोल रहा हूँ लेकिन मतलब Toyota से मत रखिए, सबकी बात हो रही है, इसलिए मैं ध्यान रखिएगा सभी रिस्टॉकों का ये समस्या है। या फिर जो बहुत ज़्यादा एडवांस forklift है जिसमें ये सिस्टम लगा हुआ है उसमें भी ये समस्या है। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा और इस तरह से आपका सॉल्यूशन हो सकता है। ठीक है, कैसा लगा ये वीडियो? वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक और शेयर करिएगा और चैनल पर नया सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।